ना हो अगर बिकने का इरादा तो कीमत और बढ़ती है। ये लाइन मैंने क्यों बोली ये तो वीडियो के मध्य में आपको बताऊंगा, लेकिन बस आप इतना जान लीजिए कि पवन सिंह अपनी नई पार्टी बना रहे हैं, जिसको लेके कई सारे लोग कई बातें कर रहे हैं। लोग बता रहे हैं कि क्या पवन सिंह का अभी पार्टी बनाना जल्दीबाजी होगा, और अगर पवन सिंह पार्टी बना लेते हैं तो इसका नुकसान सबसे ज्यादा किसको होगा, इसी के बारे में चर्चा करेंगे, इसी के बारे में बातचीत करेंगे। लेकिन उससे पहले मेरा नाम है रजत और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। अब आइए वापस ले चलते हैं आपको काराकाट, और काराकाट में चुनाव हुआ, उपेंद्र कुशवाहा चुनाव हार गए, पवन सिंह दूसरे नंबर पे रहे और वहां से चुनाव जीता राजा राम कुशवाहा, जो कि माले के नेता थे, वो वहां के अभी सांसद हैं। अब यहां पे बात ये आती है कि पवन सिंह का प्रदर्शन कैसा रहा वहां पे, और इसी हिसाब से हम ये तय करेंगे कि अभी उनका राजनीति में उतरना कैसा माना जाएगा। तो पहले चुनाव को माना जाता है कि पहला चुनाव जो है हारने के लिए लड़ा जाता है, दूसरा चुनाव जो है वो हराने के लिए लड़ा जाता है, और तीसरा चुनाव जो है वो जीतने के लिए लड़ा जाता है। तो सीधे तौर पे पवन सिंह जो है वो दो स्टेप आगे निकल चुके हैं। उन्होंने उपेंद्र कुशवाहा को चुनाव हरा भी दिया है और खुद चुनाव हार भी गए हैं। अब तीसरा स्टेप आता है जीतने वाला। अब अगर वो अभी पार्टी अपनी बनाते हैं, अगर वो इस Bihar vidhansabha में अपनी पार्टी उतारते हैं तो कितना बड़ा परिवर्तन देखने को मिल सकता है, ये आप इस बात से समझ सकते हैं कि वो राजपूत समुदाय से आते हैं और काराकाट में रब-, राजपूत समुदाय जो है उनको बढ़ चढ़ के सपोर्ट किया, उनके साथ रहा और उनके साथ आते हुए दिखाई दिया। हालांकि वो यहां वहां पे यादव वोटर को तोड़ने में नाकामयाब रहे, लेकिन जितने भी राजपूत वोटर थे वो उनके साथ हो लिए। और ये माना जा रहा है कि बिहार में अब राजपूतों के नेता में एक बड़ा चेहरा पवन सिंह का भी हो सकता है। अगर आप अभी देखें बिहार के राजनीति के परिदृश्य को अभी आप समझने की कोशिश करें तो बिहार में बड़ा राजपूत चेहरा कौन है? अगर एक आनंद मोहन सिंह को हटा दिया जाए तो शायद कोई नहीं। अब पवन सिंह जिस तरीके से चुनाव लड़ने की घोषणा कर रहे हैं, जिस तरीके से चुनाव लड़ने का दम भर रहे हैं, और काराकाट में जो उनका प्रदर्शन रहा और काराकाट में जो चुनाव हुआ उसका असर आरा तक देखने को मिला, आर के सिंह चुनाव हार जाते हैं, ये बताता है कि कहीं ना कहीं जितने भी राजपूत हैं वो पवन सिंह को अपना नेता मान चुके हैं और बिहार में एक नया परिवर्तन देखने को मिल सकता है, एक नई पार्टी देखने को मिल सकती है। अब चूंकि एक साल बाद Bihar vidhansabha का चुनाव है तो मुझे लगता है कि ये सही वक्त है जब वो अपने कैंडिडेट उतार सकते हैं, जब वो अपनी पार्टी बना सकते हैं, और ये ऐसा होते हुए भी दिखाई दे रहा है। अब इसका मकसद क्या है? अपनी बार्गेनिंग, बार्गेनिंग पावर बढ़ाना है या फिर अपने आप को एस्टेब्लिश करना, ये सोचना अभी बाकी है या फिर ये सामने आना अभी बाकी है। इसीलिए मैंने स्टार्टिंग में एक लाइन बोला था कि ना हो बिकने का इरादा तो कीमत और बढ़ती है। अगर यहां पे भी नहीं बिकते हैं पवन सिंह, यहां पे भी वापस से वो बीजेपी में नहीं जाते हैं, तो ये इसमें कोई दो राय नहीं है, इसमें कोई संशय नहीं है कि वो एक बड़ी पार्टी के तौर पे उभरते हुए दिखाई दे रहे हैं बिहार में। और जिस तरीके से एक वर्ग उनके सपोर्ट में आ खड़ा हुआ इस लोकसभा चुनाव में, राजपूत समुदाय का जो सपोर्ट देखने को मिला वो खासा अलग था। अब अगर विधानसभा में वो अपनी पार्टी बनाते हैं और उसके बाद वो चुनाव लड़ते हैं तो ऐसा जरूरी तो नहीं है कि वो सिर्फ राजपूत कैंडिडेट उतारेंगे, कई अलग-अलग जात के कैंडिडेट भी देखने को मिलेंगे। और अगर पवन सिंह की तरह वो भी मजबूत रहे तो इस विधानसभा चुनाव में, में बहुत बड़ा खेल होते हुए, बहुत बड़ा खेला होते हुए नजर आता दिखाई दे रहा है। यानी अगर पवन सिंह चुनाव लड़ते हैं Bihar vidhansabha का, तो एक तरीके से जो अभी भूमिका नीतीश कुमार लोकसभा में निभा रहे हैं, इस संसद भवन में निभा रहे हैं, वही कहीं ना कहीं विधानसभा के चुनाव में पवन सिंह की भी देखने को मिल सकती है। यानी अगर पवन सिंह कुछ सीटें भी निकाल लेते हैं Bihar vidhansabha में तो इनका एक बड़ा और अहम रोल देखने को मिल सकता है। और इसीलिए ये कहीं ना कहीं कायावाद चल रहा है, ये कहीं ना कहीं उम्मीद लोग लगाए बैठे हैं कि पवन सिंह एक बहुत बड़े राजपूत चेहरे के तौर पे उभरते हुए दिखाई दे रहे हैं और इस Bihar vidhansabha चुनाव में वो कहीं ना कहीं गेम चेंजर साबित होने वाले हैं। बाकी इस बात को लेके, पवन सिंह को लेके आपको क्या लगता है, क्या वाकई राजपूत ये मान चुके हैं कि पवन सिंह राजपूतों के एक बहुत बड़े चेहरे हैं? इसके बारे में कमेंट सेक्शन में जाइए और कमेंट करके अपना विचार हमारे साथ जरूर साझा कीजिए। बाकी आप देख रहे हैं जनता जंक्शन और मेरा नाम रजत है।